रामलाल और रुद्र देखते हैं कि कारखाने में एक लड़का और एक लड़की अंदर जाते हैं। रामलाल और रुद्र उनको पकड़ने के लिए टीम के साथ अंदर जाने लगते हैं।
हमें ध्यान रखना है कि वो दोनों भागने नहीं चाहिए, इसलिए मैं और रामलाल कारखाने के अंदर जाएंगे और तुम चारों कारखाने को चारों तरफ से घेरे रखना और ध्यान रखना कि वो यहाँ से भागने ना पाए। सर, हम अपनी जान लगा देंगे, लेकिन उनको यहाँ से भागने नहीं देंगे। आप बेफिक्र होकर कारखाने के अंदर जाइए।
रामलाल और रुद्र अंदर जाते हैं। उन्हें लड़का और लड़की की बात करने की आवाज आती है।
ये पुलिस वाला अपने आप को बहुत तेज समझ रहा था, लेकिन हमारे दिमाग के आगे उसकी एक ना चली। वो हमें पकड़ना तो दूर, हमें देख भी नहीं पाया।
वैसे पुष्पा, तुम्हें मानना तो पड़ेगा, तुमने इस जगह में इतनी टेक्नोलॉजी लगा दी है कि हम आसानी से छुप सकते हैं। पुलिस के हाथ आना तो अब इम्पॉसिबल है।
हाँ, लेकिन अब हमारा काम भी ज्यादा नहीं बचा है। बस दो लोग बचे हैं जिनसे हमें बदला लेना है और फिर हम ये सब बंद कर देंगे।
उनकी आवाज सुनकर रुद्र कहता है,
रामलाल, अब हम सही ठिकाने पर पहुंच पाए हैं। पुष्पा अंदर ही है, बस हमें अब उसे पकड़कर सबके सामने लेकर आना है। धीरे धीरे आगे बढ़ो।
पुष्पा, तुमने देखा कि वो सब हमारे इस सांड वाली कार के पास तो आ चुके थे, लेकिन इसे चला पाना उनके लिए आसान नहीं था। वो तो समझ भी नहीं पाए कि ये चलता कैसे होगा। बड़ी कमाल की चीज बनाई है तुमने पुष्पा।
ये सब उस जमींदार की देन है। अगर वो मेरे परिवार वालों के साथ वो सब ना करता तो आज मैं भी एक शरीफ जिंदगी जी रहा होता। लेकिन उसने मेरे परिवार वालों के साथ जो सब किया, उसी ने मुझे इतना मजबूर किया कि मैं खुद को रोक नहीं पाया और एक एक करके सबको मारता जा रहा हूं। जब तक मेरा बदला पूरा नहीं होगा, मैं रुकने वाला नहीं हूं।
पुष्पा, उसके बाद तुम आराम से शादी करके अपना घर बसा लेना।
सर, मुझे तो लग रहा है ये दोनों प्रेमी और प्रेमिका हैं। ये लड़की पुष्पा का साथ इसलिए दे रही है क्योंकि वो उससे शादी करना चाह रही है। लेकिन अफसोस इस बात का है कि उनकी ये चाह चाहे ही रह जाएगी। हम इन दोनों को इनकी चाल में कामयाब नहीं होने देंगे।
लेकिन फिर दोनों लड़का और लड़की की आवाज आनी बंद हो जाती है। रुद्र और रामलाल कमरे के अंदर आ जाते हैं। वहां अब कोई नहीं था।
क्या उन्हें हमारा आने का पता चल गया? वो दोनों यहाँ से फिर से गायब हो गए हैं। आप चिंता ना करें सर, वो दोनों गायब होकर भी कहाँ जाएंगे? बाहर हमारे सिपाही खड़े हैं, वो उनको पकड़ ही लेंगे। लेकिन वो निकले कहाँ से हैं? यहाँ तो कोई दरवाजा भी नहीं है। सर, यहाँ पर दरवाजा तो जरूर होगा, लेकिन हमें दिखाई नहीं दे रहा है। और उस लड़की ने कहा था कि उन्होंने यहाँ पर ऐसा जाल बिछाया है कि पुलिस के लिए उन्हें पकड़ पाना संभव नहीं है। मुझे तो यकीन है कि यहाँ पर कोई ना कोई दरवाजा जरूर होगा। हम दरवाजे का पता कैसे करेंगे?
रुद्र रामलाल कमरे के चारों तरफ देखते हैं।
अपराधी कितना भी शातिर क्यों ना हो, वो कोई ना कोई सुराग छोड़कर ज़रूर जाता है। क्या तुम्हें दरवाज़ा मिल गया सर? लग तो यही रहा है कि मुझे दरवाज़ा मिल गया है। वो टाइल्स देखो थोड़ी थोड़ी खुली हुई है। इसका मतलब है कि यहाँ से ही कोई दरवाज़ा निकलता है। वो जल्दबाजी में इसे सही से बंद करना भूल गए हैं। आओ, मेरी मदद करो इसे हटाने में।
रुद्र और रामलाल मिलकर टाइल हटाते हैं। साथ में उसके नीचे एक सुरंग थी। रुद्र और रामलाल उसके अंदर चले जाते हैं। उन्हें किसी के दौड़ने की आहट होती है।
रामलाल, तेज़ी से आगे बढ़ो, वो यहाँ से भागने की कोशिश कर रहे हैं। सर, चिंता ना करें, वो कहीं नहीं जा पाएँगे।
दोनों उनका पीछा करते हैं।